Class 4 vyakaran chapter 15 शब्द भंडार ग्लोसरी। तो अभी जो हम लोग इस व्याकरण में देखेंगे कि शब्द भंडार मतलब यहाँ पे बहुत सारे ऐसे जो है पर्यायवाची है, विलोम शब्द है, अनेकार्थिक शब्द है, ये सभी का जो शब्दों का भंडार कैसे यहाँ पे दिया गया है उसको हम लोग देखते हैं, ठीक है। किसी भी भाषा की दक्षता प्राप्त करने के लिए उस भाषा के विषय में अधिक से अधिक शब्दों की जानकारी आवश्यक है। तो अगर हम लोग शब्दों का मतलब केवल एक ही, एक ही शब्द का एक मीनिंग जानते हैं तो वो बड़ी बात नहीं है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा उसका मीनिंग जानना चाहिए, उनके अर्थ जानना चाहिए ना। हमारा शब्द भंडार जितना बड़ा होगा उतना ही अधिक हम भाषा को समझेंगे और अपनी बात दूसरों को समझा सकेंगे। इस अध्याय में शब्दों की अलग-अलग सूचियां दी जा रही हैं, ठीक है। तो सबसे पहले पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, अनेकार्थिक शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, समश्रुति भिन्नार्थक शब्द। तो पर्यायवाची शब्द, ठीक है। तो पर्यायवाची में मतलब एक ही शब्द का मतलब बहुत नाम होता है, बहुत सारा नाम होता है, एक ही चीज़ को हम लोग अनेक नाम से जानते हैं, वही है पर्यायवाची। जहाँ कई शब्दों का एक ही अर्थ हो वही है पर्यायवाची, ठीक है। जैसे कमल, कमल का दूसरा नाम पंकज, नीरज ना, यही है कमल। फूल का पुष्प और भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये पर्यायवाची। विलोम शब्द, जहाँ दो शब्द एक दूसरे के विपरीत अर्थ बताता है उसे ही विलोम शब्द कहते हैं। तो इसका उल्टा ना, विपरीत शब्द उल्टा होता है, जैसे माता का पिता, भाई का बहन, ठीक है। अनेकार्थिक शब्द, जहाँ एक ही शब्द के कई अर्थ होते हैं, मतलब अनेकार्थिक शब्द मतलब एक ही शब्द रहेगा उसका अलग बहुत सारा मीनिंग रहेगा। जैसे जो किसी से नहीं डरता है तो उसको हम एक ही शब्द में क्या कहेंगे, निडर, साहस ना, जिसके ऊपर साहस है साहस। जो किसी से नहीं डरता है तो निडर। जो सब कुछ जानता है, जो सब कुछ जानता है वह क्या कहलाता है, और तो उसको याद नहीं रहे इसलिए तो इस प्रकार से ही होता है अनेकार्थिक शब्द। जो जैसे यहाँ पे दिया गया है, नेक्स्ट हम लोग इसमें देखेंगे ना अनेकार्थिक शब्द का जो डेफिनेशन है उसमें हम लोग रीड करेंगे, ओके।
अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, जहाँ एक ही शब्द पूरे वाक्यांश का अर्थ प्रकट करे। एक ही शब्द पूरे वाक्य वाक्य का अंश प्रकट, अर्थ प्रकट करता है। समश्रुति भिन्नार्थक शब्द, जहाँ शब्द सुनने में एक ये प्रतीत होते हैं, किंतु अर्थ वर्तनी में अंतर। तो समान श्रुति भिन्नार्थक शब्द मतलब सुनने में एक ही जैसा लगता है, लेकिन उसका अर्थ अलग अलग होता है, ठीक है? जैसे वेस्ट जैसे वेस्ट मतलब W E S T west मतलब होता है पश्चिम, और एक वेस्ट कमर, ठीक है? इस प्रकार से। पर्यायवाची शब्द, उदाहरण यहाँ पे दे, उसके नयनों में पानी भर आया, उसकी आँखों में पानी भर आया। यहाँ नयनों, आँखों व नेत्रों का एक ही अर्थ है, ठीक है? तो जैसे नयनों नयनों मीन्स यहाँ पे आँख, आँखों, नेत्रों। वे शब्द जिनके नाम एक से अधिक होते हैं किंतु अर्थ समान होता है, उसे पर्यायवाची शब्द कहते हैं, ठीक है? वे शब्द जिनके नाम एक से अधिक होते हैं, मतलब एक से अधिक नाम होते हैं, उन्हें पर्यायवाची शब्द। तो यहाँ पे बहुत सारा उदाहरण दिया गया है। दिन, दिन, दिवस, दीवा, वार, वस्त्र। तो दिन को दिवस भी कहा जाता है, दीवा भी कहा जाता है, वार भी कहा जाता है। तो इस प्रकार से आप लोग इस तरह लाइन्स को याद कीजिएगा। पर्यायवाची याद करने से आपको लोगों को मालूम पड़ेगा कि ये इसका माने हम लोग तब हमने इसका अधिक से अधिक मीनिंग जान पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है विलोम शब्द। विलोम का अर्थ होता है उल्टा, अर्थात विपरीत, ऑपोजिट ना। इस प्रकार विलोम शब्द वे शब्द होते हैं जो एक दूसरे का विपरीत अर्थ देते हैं, जैसे स्वतंत्र, परतंत्र, उदय, अस्त, ठीक है। तो यहाँ पे स्वतंत्र, फ्रीडम ना, फ्रीडम होता है और कोई यहाँ पे बंद रहता है। तो स्वतंत्र, परतंत्र, उदय, अस्त, उदय मीन्स जागना, और यहाँ पे अस्त मतलब डूब जाना। तो इस इस प्रकार से माता का पिता, भाई का बहन, ठीक है। जो शब्द एक दूसरे का विपरीत अर्थ देते हैं विलोम शब्द कहलाते हैं। नीचे कुछ अन्य विलोम शब्दों की सूची दी जा रही है, नहीं पढ़ी। तो ये सबको आप लोगों को पूरा का पूरा याद करना है। विलोम शब्द हमें पहले भी इसको याद करके और और भी हमें इंग्लिश के लिए भी ये लाभदायक है, हमें ये इंग्लिश ग्रामर के लिए भी काम आए। अगर आप हिंदी में जानोगे तो बहुत ही अच्छा होता है। तो इसलिए आप लोगों को एक बार रीड करके अच्छी तरह से पूरा का पूरा यहाँ से उसको याद कीजिए, आप लोगों के लिए अच्छा फ़ायदेमंद होगा, ठीक है।
नेक्स्ट है अनेकार्थिक शब्द। अनेकार्थिक का अर्थ होता है अनेक अर्थ। इस प्रकार अनेकार्थिक शब्दों के अनेक अर्थ होते हैं, जैसे कनक का सोना, गेहूँ, नाग, हाथी, सांप। तो इस प्रकार से उसका अनेक अर्थ होते हैं। जैसे एक से अधिक अर्थ देने वाले शब्दों को अनेकार्थिक शब्द कहते हैं। श्री, लक्ष्मी, शोभा, धन, दल, समूह, पक्ष, पत्ता, काल, समय, मृत्यु, महाकाल। तो ये सबको जानना है हम लोगों को कि एक ही अर्थ का बहुत सारे मीनिंग होता है, वही अनेकार्थिक शब्द। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। अपनी बात कम से कम शब्दों में कहना एक कला है, इसमें अभ्यास से निपुणता प्राप्त की जाती है। इसके लिए ज़रूरी है कि हमें लंबे लंबे वाक्यांशों या अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग आता है। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द के प्रयोग से हमारी भाषा अधिक स्पष्ट और प्रभावशाली बन जाती है। आइए ऐसे कुछ शब्द को देखते हैं, जैसे जो कला जानता है कलाकार, तो ऐसे ही अनेक शब्द। कलाकार जैसे हम कभी हम लोग हिंदी सब में देखते हैं ना, कभी रीड करते हैं तो एक ही शब्द दिया हुआ रहता है, तो इसका बहुत सारे शब्द यहाँ पे दिया जाता है। कलाकार जैसे जो कला जानते हैं, तो यहाँ पे कितने शब्द है, एक दो तीन चार, चार शब्द है। चार शब्द के लिए हमने एक शब्द प्रयोग किए, ठीक है। जैसे जो स्त्री कविता रचती है कवयित्री, और जो पुरुष कविता लिखता है उसे कवि, इस प्रकार से, ठीक है। तो इसको भी आप लोगों को याद करिए, ठीक है। समाश्रुत भिन्नार्थक शब्द। हिंदी भाषा में कुछ शब्द ऐसे हैं जो सुनने में एक से प्रतीत होते हैं, परंतु उनके वर्तनी और अर्थ में भिन्नता होती है, इसलिए उसे समाश्रुत भिन्नार्थक शब्द कहते हैं। जैसे पानी नीर, घोंसला नीर, तो इसे सुनने में कुछ एक ही जैसा लगता है, ठीक है। नेक्स्ट है ऊपर लिखिए नीर नीर, जैसे पा नीर नीर शब्द सुनने में एक से प्रतीत होते हैं, लेकिन इनकी वर्तनी और अर्थ में भिन्नता है। ये समाश्रुत भिन्नार्थक शब्द। जैसे नीर और नीर, मतलब उच्चारण एक ही लग रहा है ना, लेकिन माने अलग। नीर मतलब पानी हो गया और नीर मतलब घोंसला। वैसे ही मैं बोला वेस्ट मतलब कमर भी होता है और वेस्ट एक है पश्चिम, समझा। जो शब्द सुनने में एक से प्रतीत होते हैं लेकिन उनके वर्तनी और अर्थ में भिन्नता होती है, उन्हें समश्रुत भिन्नार्थक शब्द कहते हैं। तो ये यहाँ पे डिफिनेशंस दिया गया है, उसे भी आप लोग याद कीजिएगा। कुछ समश्रुत भिन्नार्थक शब्द इस प्रकार हैं। अंतर, अंतर अंदर, तो अंतर अंदर मतलब बोलने में एक ही है, उच्चारण एक ही जैसा है, लेकिन अंतर मतलब हृदय होता है, अंदर मतलब भीतर। जैसे चालाक, वाहन चलाने वाला, और एक ठो चालाक है, चतुर, शोक, दुख, शौक, रुचि, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पे बहुत सारे ऐसे हम लोग बात करते हैं, लिखते हैं, उस समय हमें मिलता है, तो इसलिए हम इसको भी याद करना है, ठीक है। एक बार रीड कीजिए और प्रत्येक पर्यायवाची, विलोम शब्द, भिन्नार्थक शब्द, अनेकार्थिक शब्द के जितने भी उदाहरण दिए गए हैं उस सबको आप लोग याद कीजिए, रटते जाइए और उसके बाद में इधर क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व कीजिए, ठीक है। सभी बुक्स में मिल जाएगा, तो ये इधर भी आप लोग इसको अपने नोट कॉपी में कर सकते हो। इसको भी आप लोग बना लीजिएगा। नीचे दिए गए चित्रों को देखिए, इनके दो दो नाम लिखिए। घोड़ा, घोड़ा का और दूसरा नाम क्या है ना, आँख का जैसे नयन, चक्षु, चंद्रमा का और भी चांद होता है। फिर और आप लोग सोच के ढूंढ के लिख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग इसको व्हाट्सएप में मैसेज कर दीजिएगा, ओके।